Rahul
नमस्कार, स्वागत है आपका Newsnasha में। लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम। सत्य जब डोलता है तो ashok wankhede बोलता है। लेकिन इस कार्यक्रम के नाम के ऊपर ही कुछ साहित्यिकों के बीच चर्चा हुई। उसमें से एक एडवोकेट हैं, बहुत अच्छे कवि हैं, मराठी एडवोकेट अनंत खेड़कर। उन्होंने ये तर्क दिया कि जो डोलता है वो सत्य कहाँ होता है, सत्य तो अड़िग होता है। जब वो सत्य है ही नहीं जो डोलता है, तो फिर ashok wankhede क्यों बोलता है? लगा मुझे कि कुछ गड़बड़ है। फिर मैंने उनको पूछा क्या कहना चाहिए? बोला सत्य खोलता है, सत्य परेशान हो सकता है। तो बोला यदि आज से तुम ऐसा करोगे कि जब सत्य खोलता है तो ashok wankhede बोलता है। तो सोचा चलो ये भी लाइन यूज करके देखे, बाकी दर्शकों के ऊपर है कि वो कौन सी लाइन पसंद करते हैं। सवाल है बोलने का, बोलना चाहिए, सवाल उठाने चाहिए। और यदि सवाल और उठाएंगे नहीं, बोलेंगे नहीं, तो फिर हम हमारे सिस्टम को ऐसे एक लेवल पे ले जाते हैं जहां लोकतंत्र सिर्फ नाम का रह जाता है और भक्ति तंत्र की शुरुआत होती है। सब लोग व्यक्ति पूजा में लग जाते हैं, देश समाज इसके हित की कोई बात नहीं करता। Newsnasha में इसीलिए प्रयास करते हैं कि देश हित की बात हो और जो लोग झूठ बोलते हैं उसका पर्दाफाश हो। सत्य जहां खोलता है वहां ashok wankhede बोलता है। आज प्रधानमंत्री जी ने कर्नाटक के एक तुमकुर करके क्षेत्र है कर्नाटक का, वहां पे 615 एकड़ में लाइट हेलीकॉप्टर बनाने की फैक्ट्री का लोकार्पण किया। हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड HAL, जिस पे इस देश को गर्व है, उस HAL की ये सबसे बड़ी फैक्ट्री होगी जो आने वाले 20 साल में दस हजार, एक हजार, सॉरी, हेलीकॉप्टर बनाएगी और एशिया की सबसे बड़ी फैक्ट्री होने का मान भी इस फैक्ट्री को है। प्रधानमंत्री जी ने जब इसका लोकार्पण किया तो एविएशन में देश कैसा आत्मनिर्भर हो रहा है, रक्षा प्रणाली भी कैसे हम अपने यहाँ जोरों शोरों से लगे हुए हैं बनाने के लिए, ताकि हम आत्मनिर्भर बने, लोगों के ऊपर निर्भरता कम हो। बहुत अच्छी सोच है और बहुत अच्छी बात है। लेकिन फिर HAL के बारे में अच्छी अच्छी बातें कहते हुए उन्होंने कहा कि मुझे विपक्ष के ऊपर टूट पड़े, विपक्ष को कोसा कि राफेल के मामले में HAL को घसीट कर HAL को बदनाम करने का प्रयास किया, विपक्ष ने ये किया, विपक्ष ने वो किया, और देखिए HAL कितना निखर के सामने आया है और HAL की उपलब्धियां क्या हैं। उनका ये भाषण सुन के थोड़ी देर के लिए मैं भी सोच में पड़ गया कि क्या राफेल वाला मामला इतना पुराना हो गया है, बोफोर्स इतना, कि फिर से एक बार देखना पड़ेगा कि सही क्या था, गलत क्या था। इसी पेशोपेश में मैंने राफेल वाले डील को फिर से एक बार पढ़ना शुरू किया। तब मुझे पता पड़ा कि सत्य क्यों खोल रहा था और मुझे क्यों बोलना पड़ रहा है। राफेल का पहला डील यूपीए सरकार ने, कांग्रेस की सरकार ने किया था। उसमें यह तय हुआ था कि 126 राफेल के विमानों की देश को जरूरत है और वो ऑर्डर उन्होंने राफेल की जो डेसॉल्ट कंपनी थी उसको दिया था। लेकिन उसमें कंडीशन ये थी कि 16 विमान तो हम राफेल के जो बने बनाए स्थिति में ले आएंगे, सीधा वहां से उड़ा के हमारे देश के वायुसेना में भर्ती कर देंगे, और बाकी बचे हुए 18 यदि 126 में से निकाले तो 114 प्लेन वो इस देश में बनेंगे। टेक्नोलॉजी डेसॉल्ट की होगी, मदर डेसॉल्ट की होगी, लेकिन वो भारत निर्मित प्लेन होंगे और HAL उसका पार्टनर होगा भारत में डेसॉल्ट का। सरकार बदली, नए सरकार ने नई डील की। नए डील में सीधे 36 विमान बने बनाए विमान लेके आए। टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की कोई बात नहीं हुई, भारत निर्माण की कोई बात नहीं हुई। हां, एक क्लॉज उसमें डाला गया, ऑफसेट, कि जितने कंपनी को ऑर्डर दे रहे हैं डेसॉल्ट को, उसका 50% डेसॉल्ट वापस भारत में इन्वेस्ट करेगा डिफेंस में। अब डेसॉल्ट जो कंपनी विमान बनाती है वो बंदूक बनाने में तो इन्वेस्ट नहीं करेगी, बट नेचुरल है वो विमान बनाने में ही इन्वेस्ट करेगी। तो डेसॉल्ट को करीब करीब तीस हजार करोड़ रुपए इस देश में वापस, तीस हजार, हाँ, तीस हजार करोड़ रुपए इस देश में वापस देने थे। उसके लिए ऑफसेट पार्टनर ढूंढा गया और वो पार्टनर और कोई नहीं, भारत का डूबता हुआ सितारा जो बाद में दिवालिया हो गए, वो अनिल अंबानी, अनिल धीरूभाई अंबानी की रिलायंस कंपनी के साथ डेसॉल्ट ने पार्टनरशिप की और Dassault Reliance aerospace joint venture के नाम से एक कंपनी बनी, जिसमें इक्कीस हजार करोड़ रुपए डेसॉल्ट ने ट्रांसफर भी किए। हंगामा हो गया। रिलायंस ने कभी जीवन में डिफेंस में कभी काम ही नहीं किया। अनिल अंबानी की कंपनी ने कभी विमान के सेक्टर में, एविएशन सेक्टर में कभी कोई काम ही नहीं किया। ऐसे कंपनी ने डेसॉल्ट ने क्या सोच के पार्टनर बनाया, ये प्रश्न चिन्ह आज भी बना हुआ है, जिसका उत्तर किसी के पास नहीं, अनिल अंबानी के पास नहीं, डेसॉल्ट के पास नहीं, सरकार के पास नहीं। सरकार ने हाथ ऊपर कर दिया ये बोल के कि डेसॉल्ट तय करेगी उसका ऑफसेट पार्टनर कौन होगा। डेसॉल्ट ने HAL जो पहले उसका पार्टनर था टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में, उसको अपना डेसॉल्ट ने अपना ऑफसेट पार्टनर क्यों नहीं बनाया? इसका जवाब भी सरकार, डेसॉल्ट और HAL दे सकती है। तब उठाया गया कि एसएल ठीक कंपनी नहीं है। यदि डेसॉल्ट ने एसएल के HAL के ऊपर सवाल उठाए तो ये सरकार आंख मूंद के चुप क्यों रही? आज जितने कसीदे HAL के बारे में पढ़े जाते हैं, तब सरकार ने क्यों नहीं HAL का वकील बनके डेसॉल्ट के ऊपर घुटना रखा कि हमारे देश में HAL हमारी एविएशन की कंपनी है, आप उसको ऑफसेट करिए। तो इक्कीस हजार करोड़ HAL में आते हैं, इक्कीस हजार करोड़ ये अंबानी जी को क्यों? अनिल अंबानी उस डेलीगेशन में यूरोप के टूर पे कैसे गए जिस कंपनी, जिस जिनके कंपनी के साथ डेसॉल्ट ने उसी सौदे के बाद ऑफसेट डील साइन की। अनिल अंबानी ने विदेश जाने के पहले आनंद फानन एक महीना एक सप्ताह पहले वो नई कंपनी फॉर्म की जिसके साथ ज्वाइंट वेंचर करना था। तो क्या ये पहले खिचड़ी पकी हुई थी? बहुत सवाल है जिसके जवाब देने होंगे। और आप जब प्रधानमंत्री कोस रहे थे विपक्ष को कि HAL को आप बदनाम कर रहे थे, तब प्रधानमंत्री जी को यह पता नहीं था HAL बदनाम यूरोप में हो रही थी और ये सरकार आंखें मूंद करके उसको बदनाम होने दे रही थी, क्योंकि अपने एक और बेटे को पालना था अनिल अंबानी को। ये बात अलग है कि अनिल अंबानी को इक्कीस हजार करोड़ रुपए भी नहीं बचा पाए और अनिल अंबानी दिवालिया हो गए, कई कंपनियां दिवालिया हो गई।
तो सरकार को तो शर्म आनी चाहिए, सरकार ने तो आज माफी मांगनी चाहिए कि राफेल के डील में अनिल अंबानी जैसे डूबते कंपनी के साथ ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के बजाय हमने HAL की वकालत करनी चाहिए थी। वो भयानक चूक सरकार से हो गई। आज HAL ने तो अपनी जगह बता दी कि वो सरकार के और देश के लिए क्या कर सकते हैं, हम HAL के लिए कुछ कर नहीं पाए, इसलिए आज क्षमा प्रार्थी। ये बोलने के बजाय आप कहते हो कि विपक्ष ने HAL को बदनाम किया। उठाइए तमाम विपक्षी आरोप। तब विपक्ष बार-बार ये सवाल पूछ रहा था कि हमारे देश में जब विमान बनाने वाली कंपनी है, हमारी अपनी खुद की सरकार की कंपनी है, 140 करोड़ लोगों का स्टेक जिस कंपनी में है, 140 करोड़ देशवासी जिसके मालिक है, उस कंपनी को क्यों नहीं मिला ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट? और ये अनिल अंबानी जिसने कभी विमान का मतलब सिर्फ विमान में जाना था और विमान में सैर करना उसको मालूम है, उस अनिल अंबानी को कैसा मिला? सरकार मौन थी। सरकार ने बोला डेसॉल्ट नहीं किया। डेसॉल्ट अपने यूनियन वालों को यूनियन में बोलती है कि ये सरकार के कहने पे हुआ। सब जिलेबी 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 बना रहे हैं। आज झूठ कितने ताकत से बोला जाता है ताकि वो सच लगे। उसका एक बेहतरीन उदाहरण था प्रधानमंत्री का HAL को लेके विपक्ष को कोसना। इसलिए मुझे लगा कि सत्य परेशान हो रहा है, सत्य गुस्से से खोल रहा है, तो फिर ashok wankhede बोल रहा है। आज इतना ही, फिर आऊंगा कल किसी विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा Newsnasha।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ Newsnasha।